नमस्कार दोस्तों, हेल्थ टाइम में एक बार फिर से आपका स्वागत है दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसे गरेलू सामान के बारे में जिसको आप बहुत सामन्य समझते हैं लेकिन वाक्य में वो बहुत है कमाल की चीज है जी हाँ दोस्तों, हीरे जैसी चमकने वाली ये चीज कुछ और नहीं, ये फिटकरी है तो दोस्तों, आज यही गुणकारी फिटकरी अपने गुणों को लेकर आपके सामने आई है, आईए देखते हैं हेलो दोस्तों, मैं हूँ आपकी अपने फिटकरी, आप मुझे जानते तो हो ही, मैं आम जीवन में आपके काफी काम आती हूँ तो अब मैं आपको बताऊंगी अपने कुछ फायदे दोस्तों, अगर आप अस्थमा या खासी से परेशान हैं, तो आदा ग्राम मुझे पीस कर शैद के साथ मिलाकर चाट लीजिए आपको खासी से तुरंत लाब मिलेगा, मैं आपके दातों और मसूडों के लिए भी बहुत फायदेमन हूँ बीस ग्राम मुझे और दस ग्राम सेंधा नमक लेकर दोनों को पीस लीजिए अब इस पाउडर से रोज अपने दातों और मसूडों की मालिस कीजिए आपके मसूडों से खूनाना बंध हो जाएगा और दात मजबूत हो जाएंगे गर्मियों में नकसीर होने पर मुझे गाएं के दूद में घोल ले और तीन से चार बूंद नाक में डाल ले नाक से खूनाना बंध हो जाएगा मुझे में एंटी बैक्टरियल और एंटी सेप्टिक तत्त भी होते हैं आप शेविंग के बाद मुझे आफ्टर सेव की जगह लगा सकते हैं दोस्तो अगर आप सर्वी जुकाम से परेशान हैं तो गरम तवे पे फुला कर महिम पीस लीजिए इसकी एक चुटकी मातरा दिन में गुनगुने पानी के साथ तीन बार दो से तीन दिन तक ले आराम मिलेगा मुझे पानी में घोल कर उस पानी से सिर धोले आपकी सारी जुक खतम हो जाएगी मेरे पाउडर को शेंपू में मिला कर सिर धोने से डेंडरफ नहीं रहता है दाग, खाज, खुजली या एकजीमा होने पर स्किन को मेरे पानी से दो तीन बार धोले उससे काफी रहत मिलेगी एक चुटकी मेरे पाउडर में सोट मिला ले और बता से के साथ खिला दे गुखार उतर जाएगा मेरे मिले पानी के नहने से तन की दुरगंद दूर हो जाती है आपको किसी बियो या सेंट की जरूरत नहीं पड़ेगी स्किन पर कोट लग जाने पर वहाँ पर मुझे रगड दीजिए खून बंद हो जाएगा टोंसिल की शिकायत होने पर गरम पानी में चुटकी भर मेरा पाउडर और थोड़ा सा नमक डाल कर गरारी कीजिए मैं आपके पिमपल्स को भी दूर कर दूंगी आप मेरे पानी को पिमपल पर लगाईए और मुझ को धो लीजिए जल ही आराम मिलेगा हफते में दो तीन बार मुझे चेहरे पे लगाने से जूरिया नहीं आती है और आप हमेशा जवान रहती है तो हूना मैं बहुत फायदे मन आप अपनी जरूरत अनुसार मुझे इस्तमाल कर सकते है और अपने परिवार वालों को मेरे फायदे बता सकते है अच्छा अब बाई बाई आगे फिर मेरा कोई साथी आपके सामने हाजिर होगा अपने चमतकारी गुण और अवगुण लेकर तो अभी सब्सक्राइब कीजिए अपनी कहानी खुद की जूबानी और जानते रहिए हमारे फायदे और नुक्सान धन्यवाद अपने खुद की जूबानी